हेलो साथियों, आज हम कहानी पर चर्चा करने जा रहे हैं। मेरी ये कहानी आपको पसंद आए तो इसे लाइक करना, शेयर करना, इस पर कमेंट करना और मेरे इस sarthi maths 360 degree channel को सब्सक्राइब करना। तो देखते हैं अपन सांप और नेवले की दोस्ती। वैसे तो ये माना जाता है कि सांप और नेवला आपस में दुश्मन होते हैं और इनका हमेशा झगड़ा रहता है। नेवला कभी भी कहीं भी सांप को देख लेता है तो उसे खा जाता है, परंतु यहाँ तो कुछ अजीब सी बात सुनी जा रही है। एक बार की बात है, सांप और सांपनी दोनों एक आम के पेड़ के नीचे बिल में रहते थे। बरसात व नेवले से बचने के लिए उन्होंने अपने बिल के आगे बहुत सारे सूखे पत्ते रख दिए ताकि कोई उन्हें देख ना सके। कुछ समय बाद सांपनी ने अंडे दिए और उनको अपने नीचे छुपा कर रखा। यह बात नेवला जान गया क्योंकि उसने यह सब पेड़ के ऊपर से देखा था और नेवला इस ताक में था कि जरा सा भी सांप बिल से बाहर आए तो वह उसे और उसके अंडों को खा जाए। लेकिन सब कुछ उल्टा ही हो गया क्योंकि जब नेवला पेड़ पर सांप को मारने की ताक में था तो एक बड़ी सी चील आई और उसने नेवले पर चोंच से वार किया। जैसे ही नेवले पर वार हुआ वह काना हो गया। उसकी एक आंख चली गई और शरीर लहूलुहान हो गया। वह बेहोश होकर गिर पड़ा और चील उसको मुंह में उठाकर उड़ने ही लगी थी कि सांप को तरस आ गया। उसने चील को पेड़ के ऊपर से चढ़कर काट लिया। वह चील बेहोश होकर गिर पड़ी और सांप उसे अपने मुंह से खींचकर नदी में फेंक आया। नेवला सब कुछ अपनी एक आंख से देख रहा था। अब सांप को एकदम अपनी माँ की दी हुई सीख याद आई कि मुसीबत में दुश्मन को भी जख्मी मत छोड़ो, उसकी मदद करो और मरहम पट्टी करके अपनी अच्छाई का फर्ज निभाओ, चाहे दुश्मन कितना भी बुरा क्यों ना हो।
सांप ने तुरंत नेवले को पकड़ा और अपने बिल में ले आया। उसकी खूब सेवा की, उसकी मरहम पट्टी की और उसे खाना खिलाया। जब तक नेवला ठीक नहीं हुआ, तब तक सांप ने उसे अपने बिल में ही रखा, उसकी अच्छी खातिरदारी की। अब नेवले को यह एहसास हुआ कि मैं तो सांप और उसके अंडे को खाना चाहता था, मैं उन्हें मारने की सोच रहा था, लेकिन जिसको मैंने मारना चाहा उसी ने मेरी जान बचाई और मुझे ठीक कर दिया। अब मैं सांप से दुश्मनी भूल जाऊंगा, क्योंकि इतना तो कुछ इतना कुछ तो कोई भी दुश्मन के लिए नहीं करता। नेवला जब ठीक हो गया तो उसने सांप को धन्यवाद दिया और यह कहा कि उसे नेवले और उसके बच्चों से कोई भय नहीं करना चाहिए, क्योंकि अब से वे दोनों मित्र हैं। अब से नेवला और सांप आपस में मित्रों की तरह रहने लगे। लेकिन जंगल के सब जानवर हैरान हो गए कि दुश्मनी आखिर दोस्ती में कैसे बदल गई। सांप और नेवला जो कि एक दूसरे की जान के दुश्मन थे, वह एकदम अचानक से कैसे दोस्त हो गए। जंगल के जानवरों के लिए यह बड़े भ्रम की बात थी, जो कि उनको कड़वा सच समझकर हजम करना पड़ा। तो दोस्तों, इस कहानी का जो हमें प्रतीकात्मक चित्र इसमें दिखाया गया है और ये चित्र जिसमें सांप और नेवले का प्रतीकात्मक चित्र है, जिसे आप देख रहे हैं। और इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें दुश्मन की भी मुसीबत में मदद करने से चूकना नहीं चाहिए। तो साथियों, मेरी ये कहानी आज यहीं पर समाप्त हुई है। अगर मेरी कहानी आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और इस पर कमेंट करना और मेरे इस YouTube channel sarthi maths 360 degree channel को सब्सक्राइब करना। Thank you.